Hey guys, don't forget to click on the subscribe button and click on this bell button to get all updates about e-commerce, start-ups, news, reviews, unboxing and everything about online shopping. Welcome back to another video about Shopify store. और आज की वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ आप स्टोर के बारे में, Shopify के आप स्टोर के बारे में. ठीक है, पिछले वीडियो में हमने discussion किया था, discount analytics customer और उसके पहले वाले वीडियो में, products के बारे में, आज हम बात करने वाले हैं, app store के बारे में, जहाँ पे आपको हजारों, नहीं, लाखों शायद यहाँ पे apps दिखेंगे, जो आप यूज़ कर सकते हैं, अपने Shopify store को, ज़् customer friendly और smart बनाने के लिए, ठीक है, तो यहाँ पे बहुत सारे, बहुत सारे tools हैं, जो आप use कर सकते हैं, उसमें से बहुत कम ऐसे tools होंगे, जो free होंगे, लेकिन जो free होंगे, उसको आप अच्छी तरह से अगर इस्तमाल करते हैं, अच्छी तरह से integrate करते हैं, तो आपकी website जो है वो काफी ज़्यादा user interactive बन सकती है, हमने कुछ applications यहाँ से use किये हुए हैं, मैं आपको बता सकता हूँ, यहाँ पे कितने सारे, यह सारे applications जो आपको दिख रहे हैं, यह सारे applications जो हैं, हमने use किये हुए हैं, ठीक है, तो basically applications को use करने के लिए क्या करना पड़ता है, जैसे कि मै आपको बता देता हूँ, यहाँ पे मैंने कुछ use किया है, यहाँ पो reviews, product reviews, wish list, यह सारे, काफी सारे common applications हैं, जो हर एक website में होता हैं, ठीक है, mail chimp है, यहाँ पे mails भेजने के लिए, फिर यहाँ पे announcement bar है, discount reminder है, यह सारे applications बहुत ही common हैं, जो use कर सकता हैं, ठीक है, अभी इसक यहाँ पे देखिए, octane AI messenger marketing, तो यहाँ पे लिखा हुआ है, price free, custom, ठीक है, अभी यहाँ पे देखिए, octane AI starts at $99 a month and includes 4000 abandoned cards a month, after 4000 messages, it is 2.5 cents per additional, मतलब यह free नहीं है, यहाँ पे free trial period दिया गया है, 30 days का, तो यह आपको ध्यान रखना पड़ेगा कि कौन से free हैं, कौन से free नहीं ह आपको इसका charge लगना शुरू हो जाएगा, तो जो free है, उसको आप पहले use करिए, उसको use करने के लिए easy method है, वो में बता देता हूँ, यहाँ पे देखिए, price all free वाला जो option आता है, उसको select करिए, यहाँ पे mostly आपको free options जो है, वो मिल जाएंगे, तो email notification for upselling, अगर सपोज आ रखा होगा, मैं देख लेता हूँ, नहीं use किया हूँ, इसको हम use करते है, get पे मैं click करूँगा और इसको install करूँगा, ठीक है, बहुत सारी applications ऐसी होती ही, जहाँ पे आपको video demo भी यहाँ पे दिखता है, इस पे नहीं दिख रहा है, तो यहाँ पे access आपके चाहिए होंगे क install now पे click कर देता हूँ, तो अब यह install हो रहा है और install होते ही, यहाँ पे उसका dashboard खुल जाएगा, वो application का, तो इस तरह से उसका dashboard खुल जाता है, ठीक है, अब यहाँ पे, देखें, यहाँ पे application has been installed, अब यहाँ पे काफी सारे offers और वो सारे आपको दिखेंगे, जो आपको set कर पड़ेंगे, ठीक है, add new offer, template, send mail, तो यह basically आप set कर सकते हैं, अपने आप, यह self explanatory है, आप यहाँ पे देखके भी समझ सकते हैं कि क्या कैसे करना चाहिए, templates use कैसे करने चाहिए, तो basically यह app store में आपको बहुत सारे ऐसे tools मिलेंगे, जो आप अगर free है, तो उसको definitely try करिएगा, एक चीज़ का आपको ध्यान रखना पड़ेगा कि अगर कोई भी application में आपको वो कहता है कि इसका code copy-paste करिए आपके theme में, तो वो मत करिएगा, क्योंकि वो करने के चक्कर में आपकी theme बेकार हो सकती है, ठीक है, जो auto install होते हैं, वो ही आप run करिएगा, अगर वो कहीं पर भ करिएगा, वो ही मैंने install किया, क्योंकि मेरे साथ एक बार ऐसा हुआ था, इसी दौरान ये website बनाने के ही दौरान, मैंने वो copy-paste किया, product liquid में और पूरी theme भी गड़ गई, तो वो आपके साथ ना हो, इसलिए आप उसको auto install वाले जो applications होते हैं, उसी को ही आप run करिएगा, तो 66 reviews, 44 reviews और 5 star rating है सबकी, यह देखिए, mostly सबकी 5 star rating है, क्योंकि Shopify में जो apps बनाते हैं, वो काफी intelligent बंदे होते हैं, और उनकी applications भी काफी useful होती है, जो free होती है, उसकी जो paid होती है, उनकी obviously अच्छी होती है, तो वो होने के बाद, आपकी website जो है, उसमें काफी change आ जाता है, जैस इस तरह से उनको rewards मिलते हैं, यह एक application है, फिर messages यह भी application है, wish list यह भी application है, फिर यहाँ पे जो आपको यह दिख रहा है, वो भी application है, तो यह सारे applications आपको यहाँ पे दिखते हैं, ऐसे, तो यह applications यूज़ करना बहुत ज़रूरी है, अगर आप use नहीं करेंगे, तो आपकी website जो खाली खाली दिखेगे, ठीक है, तो यह applications पेज पे जाईए, यहाँ पे explore करिए, install करिए, test करिए, और test करने के बाद ही आपको idea आएगा कि वो website कैसी दिख रही है, तो दोस्तों एक चीज़ का आपको ध्यान यह भी रखना पड़ेगा, कि कोई भी app अगर आप install करते हैं तो वो करने से पहले आपको definitely वो check करना पड़ेगा, वरना आपके हर महिने उतने पैसे आपके account से debit हो जाएंगे और आप सोचते रहे जाएंगे कि यह कहां से debit हो रहा है, तो I hope कि यह वीडियो में आपको idea आ गया होगा कि apps को कैसे install करना है, क्या ध्यान रखना चाहिए, apps क इंस्टॉल करते वाद, क्योंकि यहां पे हजारों apps हैं, तो मैं आपको हर एक app install करके नहीं दिखा सकता, लेकिन यहां पो आपको almost हर एक तरह के applications मिल जाएंगे, shipping related, reporting, customer service के related, product sourcing हो, marketing हो, tools हो, sales हो, यह हर तरह के products आपको applications यहां पे मिल जाएंगे, जिससे आप customer experience और अच् बुलेगा, और वो bell button को भी दबना मत बुलेगा, क्योंकि ऐसे important videos, अगर आप चुक जाएंगे, तो आपको नुकसान तो नहीं होगा, लेकिन फायदा definitely कम हो सकता, so that's it, thank you, take care, God bless you all, bye-bye. झाल